आज मैं आपको Newton's Law of motion और उसके एप्लीकेशन का अध्ययन कराने जा रहा हूँ। पिछले वीडियो में आपने न्यूटन के नियम का अध्ययन किया था, उसमें आपने देखा कि न्यूटन के प्रथम, द्वितीय और तृतीय नियम का किस तरह से प्रयोग किया गया है। अब आपको याद भी हो गया होगा, न्यूटन के प्रथम नियम में हमने जड़त्व के नियम का महत्व भी बताया था, importance of law of inertia. तो जड़त्व का नियम क्या है ये आपको समझाया गया था। जड़त्व के नियम में भी बताया गया था कि जड़त्व के नियम में विराम का जड़त्व, गति का जड़त्व और दिशा का जड़त्व। इस तरह से आपने देखा तीन पार्ट अलग अलग हमने किया था, विराम का जड़त्व, गति का जड़त्व और दिशा का जड़त्व। विराम के जड़त्व में आपको समझाया गया था, जैसे मान लीजिए कि कोई कार है, उसमें कोई पेंडुलम आप लटका रखे हो, सस्पेंड कर रखे हो उसके सीलिंग पार्ट से, और अचानक आप कार को एक्सलेट कर दें तो वो पेंडुलम या बाब जो है बैक चला जाता है। तो उसको आप कह सकते हैं कि due to experience of pseudo force. तो उस पर एक छद्म बल इस प्रकार कार्य करता है कि वो अपनी विराम अवस्था को बनाए रखने की टेंडेंसी रखता है। तो आप ये कह सकते हैं कि जो ब्लॉक है रेस्ट पोजीशन को प्राप्त करने के लिए एक आभासी बल का अनुभव करता है और वो बैक चला जाता है। यह आपको हमने कहा था कि जैसे बस में आप खड़े हैं, अचानक बल बस त्वरित चाल से गतिमान हो जाए तो आप पीछे की ओर बल का अनुभव करते हैं या पीछे की तरफ गिर भी जाते हैं। तो ये उदाहरण जो है विराम के जड़त्व में बताए गए थे। इसी तरह से गति की बात हो रही थी, तो गति का जड़त्व या inertia for motion, law of inertia for motion, पहले हमने चर्चा किया law of inertia for rest. तो रेस्ट में आपको बताया गया कि if bus is suddenly accelerated then any person were standing inside the bus suddenly falls down back side या कमिंग बैक साइड। तो वो इनर्शिया के कारण अपने पोर्शन या ओरिजिनल पोजीशन को प्राप्त करने के लिए बैक जाता है, जबकि उसका पैर जो बस के फर्श के लेवल में होता है उसके टच में होने के कारण तुरंत वो मोशन में हो जाता है, शेष बॉडी बैक चली जाती है। तो गति वाले में आपको बताया गया था कि चलती हुई बस को अचानक आप ब्रेक लगा दें तो आप अपने ही मोशन को मेंटेन करते हैं, पैर आपका तुरंत विराम में आ जाता है, जबकि शेष बॉडी उसी डायरेक्शन में आगे बढ़ जाती है। अतः आप आगे की तरफ झुकते हैं या आगे की तरफ गिरते हैं।
इसी तरह से ये भी हमने कहा था कि चलती हुई बस से अगर आप नीचे उतरते हैं, जिसकी स्पीड कम हो, बहुत ज़्यादा में तो कोई उतरता नहीं है, जिसमें स्पीड कम हो तो आप तुरंत जो है आगे की तरफ गिरते हैं, क्योंकि पैर रेस्ट में आता है, ज़मीन के संपर्क में आते ही शेष बॉडी अपने मोशन को मेंटेन करती है, अतः बस की दिशा में आप आगे की तरफ गिरते हैं। इसे बचने के लिए अगर स्पीड थोड़ी कम हो, लोग उतरते हैं तो बस के साथ कुछ दूर तक वो धीरे धीरे दौड़ भी लेते हैं और तब जाकर वो रेस्ट में आते हैं। तो इसी तरह से किसी डायरेक्ट इम्पैक्ट से बचने के लिए खिलाड़ी भी जब किसी बॉल को कैच करते हैं तो उसको धीरे धीरे हाथ को पीछे खींचकर उसके मोमेंटम को रोकते हैं, तो उन्हें कम चोट लगती है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे थे गति के लिए जड़त्व का नियम, तो इसमें फॉलो किया गया। या लॉन्ग जंप में भी आप जानते हैं, जब कोई प्लेयर दौड़ते हुए लॉन्ग जंप लेता है तो लॉन्ग जंप जैसे ही वो अर्थ सरफेस को छोड़कर जंप लेता है तो वो अपने डायरेक्शन को मेंटेन करता है, स्पेस में हवा में भी अपने डायरेक्शन को मेंटेन करते हुए आगे बढ़ता है। तो इस तरह से ये, लेकिन आपको ये भी बताया गया था इनर्शिया फॉर डायरेक्शन, तो दिशा के लिए आपको बताया गया था, जैसे कोई बस में बैठा हुआ व्यक्ति अचानक बस को मोड़ दिया जाए तो वह झुकाव या मोड़ के विपरीत दिशा में बल का अनुभव करता है। या किसी पिंड को बांधकर आप वृत्ति पथ पर घुमाते हैं तो अचानक छोड़ देने पर वह ब्लॉक टेंजेंशियल डायरेक्शन में गति करने लगता है या स्पर्श रेखा की दिशा में गति करने लगता है और अपने डायरेक्शन को मेंटेन करता है। तो ऐसे बहुत सारे उदाहरण आपको दिए गए हैं। जैसे हमने मड या कीचड़ की बात किया था कि अगर आप साइकिल या कोई बाइक या कार कोई व्हीकल से आगे बढ़ती है और पहियों में कोई मड या कीचड़ लगता है कहीं पर, तो रोल करते समय कीचड़ जो है टेंजेंशियल डायरेक्शन में स्पर्श रेखा की दिशा में आगे बढ़ते हैं और अपने डायरेक्शन को मेंटेन करते हैं। तो ये सब उदाहरण थे गति के नियम पर आधारित थे, जिसमें विराम, गति और दिशा का जड़त्व कहा जाता है। इनमें आपको मेन पॉइंट ये भी कहा गया था, जिसमें न्यूटन के गति के नियम में कुछ कोई डिफरेंस पॉइंट अगर बोलना होता है तो कहा जाता है कि कोई ब्लॉक रेस्ट में है या कंटिन्यू अपने पोजीशन को मेंटेन कर रही है मोशन के समय, तो उस पर नेट फोर्स ज़ीरो होगा अगर वो यूनिफॉर्म स्पीड को बनाए रखती है या रेस्ट में रहती है। तो कहने का सेंस कि न्यूटन फर्स्ट लॉ में ये कंसेप्ट दिया गया है कि if any block at rest position then it is not necessary force is zero. अगर कोई ब्लॉक रेस्ट में है तो यह कोई आवश्यक नहीं है कि उस पर बल शून्य होगा, लेकिन अगर रेस्ट में है तो नेट फोर्स उस पर ज़ीरो होना चाहिए। लेकिन अगर कोई बॉडी यूनिफॉर्म मोशन में भी है Without change in direction maintain our position then net force also should be zero. तो उसमें भी नेट फोर्स ज़ीरो होना चाहिए। लेकिन किसी ब्लॉक को आप एक्सलेट करना चाहते हैं या रिटार्ड करना चाहते हैं या उसके डायरेक्शन को चेंज करना चाहते हैं तो आपको एक्सटर्नल एजेंसी की आवश्यकता होती है, जिसे आप फोर्स कहते हैं। वैसे तो एक्सटर्नल एजेंसी पावर के रूप में भी हो सकती है और भी किसी फ़ंक्शन में हो सकती है, लेकिन हम यहाँ पर फोर्स या बल की बात कर रहे हैं। तो आपने बल को सेकंड में डिफाइन भी किया था कि बल वह बाह्य कारक है जो किसी भी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन लाने का प्रयत्न करता है या परिवर्तन लाने में सक्षम होता है। तो इस तरह से चर्चाएँ हुई थी। थर्ड लॉ को भी आपने रीड किया था कि between contact or connected surface always applied equal in equal magnitude of forces but opposite in direction. तो इस तरह से हम इन पर डिस्कशन किए थे और ये भी बताया गया था न्यूटन के जो प्रथम द्वितीय नियम है वो इनर्शियल फ्रेम के लिए सत्य पाए जाते हैं। तृतीय नियम आप कह सकते हैं एक्सेलेरेटेड फ्रेम के लिए सत्य पाया जाता है या उसको नॉन इनर्शियल फ्रेम या एक्सेलेरेटेड फ्रेम कह सकते हैं। फर्स्ट और सेकंड को कहते हैं कि उसमें एक्सेलेरेटेड नहीं, नॉन एक्सेलेरेटेड। फर्स्ट और सेकंड को नॉन एक्सेलेरेटेड फ्रेम में कर सकते हैं जो त्वरित चाल से नहीं गति करता है। थर्ड में आप कह सकते हैं कि एक्सेलेरेटेड फ्रेम से। तो जब कोई फ्रेम त्वरित चाल से गति करता है या घूर्णन गति करता है तो उसमें थर्ड लॉ का फॉलो होता है, जबकि फर्स्ट में यूनिफॉर्म मोशन में हो या रेस्ट में हो तो उसमें फर्स्ट और सेकंड लॉ का फॉलो होता है। तो इनका डिस्कशन हो चुका था। तो आज आपको मैं इस पर चर्चा करने जा रहा हूँ कि द्वितीय नियम का अनुप्रयोग एप्लीकेशन कैसे हम इसको सॉल्व करते हैं जब इन पर कोई प्रॉब्लम आते हैं। तो देखिए, जैसे फॉर्मूले का एप्लीकेशन तो बहुत इजी है, डायरेक्ट आपको जो बताया जाता है F equal to M into A, तो लिखने में बहुत इजी है। लेकिन ये कहा गया है कि यहाँ पर जो मास लिया गया है इनर्शियल मास है और ये कांस्टेंट रहना चाहिए। कांस्टेंट का सेंस यहाँ पर जो मास है डेफिनेट हो, not variable. Constant का और कोई सेंस नहीं, जो भी मास है वो डेफिनेट हो, वेरिएबल नहीं होना चाहिए। और ये जो है कंटिन्यू यूनिफॉर्म होगा यदि अप्लाइड फोर्स भी कांस्टेंट होगा। तो ये न्यूटन सेकेंड लॉ की बाउंडेशन है। अर्थात अगर आप इसको रेनफॉल्स या लिक्विड ड्रॉप्स के रूप में लें जिसका मास वेरिएबल हो तो उस पर ये डायरेक्ट अप्लाई नहीं होगा, या रोटेशनल फ्रेम में स्यूडो फोर्स के कारण डायरेक्ट अप्लाई नहीं होगा। तो इस तरह से ये फॉर्मूला केवल इनर्शियल फ्रेम के लिए कहा गया है जिसमें फ्रेम रेस्ट में हो या यूनिफॉर्म मोशन लिया जा सकता है।
तो सेकेंड लॉ का एप्लीकेशन आपको हम दे रहे हैं। तो फर्स्ट एक्सरसाइज जैसे पहला देखिए, जैसे देखिए टू ब्लॉक्स ये रेस्ट में रखे गए हैं, सरफेस स्मूथ है। हम जो एप्लीकेशन स्टार्ट कर रहे हैं वो स्मूथ सरफेस के लिए, बाद में इसमें फ्रिक्शन लेकर इसका अध्ययन कराया जाएगा। तो ये स्मूथ सरफेस है, जैसे टू ब्लॉक आपको दिए गए हैं। तो ये फर्स्ट ब्लॉक है जिसमें इसका मास जो है कैपिटल एम है इस तरह से, और दूसरे ब्लॉक का मास हम स्मॉल एम मान ले रहे हैं। इस पर हॉरिजॉन्टल फोर्स दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आपको ये ध्यान देना होगा कि जो आप फोर्स शो करते हैं ये सेंटर ऑफ मास से शिफ्ट होते हुए दिखाया जाता है। अर्थात जब आप स्मूथ सरफेस लेते हैं तो इसको हम अप दिखाएं, यहाँ दिखाएं या यहाँ पर, इनको शिफ्ट करके सेंटर ऑफ मास से ही अध्ययन किया जाता है। लेकिन अगर वो फ्रिक्शन हो तो फिर एप्लीकेशन प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि फ्रिक्शन में अगर आपने अपवर्ड टेंजेंशियल कोई फोर्स अप्लाई किया तो उसमें वो रोल कर सकता है, टार्क का अनुभव हो सकता है। तो इस बात को ज़रूर ध्यान दें, स्मूथ सरफेस है तो सेंस क्या हुआ, फ्रिक्शन कोएफिशिएंट जीरो लेके चल रहे हैं, कोई घर्षण गुणांक नहीं ले रहे हैं, कोई घर्षण बल नहीं। तो अगर किसी ने ब्लॉक पर फोर्स यहाँ भी दिखा दिया, यहाँ दिखा दिया, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बस आप एक सेंटेंस में रिपीट करेंगे तो force is parallel to the base, जो आधार है उसके पैरेलल लिया गया है, ये चीज़ कही जाएगी। तो आपसे कहा जाता है कि एक्सेलरेशन ऑफ बोथ ब्लॉक या each block, acceleration of each block, each block, इस तरह से कहा जाता है कि ये मान कितना होगा। या पूरा लिखना हो तो find acceleration of each block, find acceleration of each block. तो ध्यान दीजिए यहाँ पर जो ये फोर्स है उसका इफेक्ट आप टू ब्लॉक पर ले रहे हैं, तो कंबाइंड इफेक्ट को हम लोग नेट फोर्स या परिणामी बल कहते हैं। तो net force on two blocks, two blocks, तो टू ब्लॉक्स पर जो नेट फोर्स है तो आप उसको शो करते हैं। तो F equal to M plus M into A, ये नेट फोर्स हो गया, टोटल मास इंटू एक्सेलरेशन। तो इसको अप्लाई करते समय आपको ये समझना चाहिए कि इसको ऐसे रीड कर लिया गया जैसे कि दोनों ब्लॉक का कोई संयुक्त पार्ट होगा। मान लीजिए कि आपने दोनों ब्लॉक का कोई कंबाइंड एक हिस्सा दिखा दिया, उसका कोई कॉमन, जैसे इन दोनों का कोई कॉमन एक आपने सेंटर ऑफ मास कहीं बना दिया, वो सेंटर ऑफ मास कहीं आपने ड्रा कर दिया और उस पर ये आपने डायरेक्ट फोर्स दिखाया एफ, और इसका जो टोटल मास है वो कैपिटल एम प्लस एम है इस पर, और डायरेक्ट आपने ये लिख दिया। इस तरह से अध्ययन कर लिया गया। अर्थात अगर हम तीन ब्लॉक भी लें तो यहाँ एक और ऐड कर लेंगे, चार लेंगे एक और ऐड कर लेंगे, सबको सेंट्रलाइज करके F equal to M A लिख दिया जाता है। तो आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। तो इस हिसाब से जो एक्सेलरेशन आया तो यहाँ पर net force upon total mass, तो इसको अगर हम और लार्ज स्केल में कहना चाहें तो ये होगा नेट फोर्स, क्योंकि नेट फोर्स में और भी फोर्स हो सकते थे, upon total mass, total mass. तो इस तरह से हमने इसको रिटर्न कर दिया। लेकिन अगर कहा जाता है कि फोर्सेस जो दिखाया गया है तो फोर्स ऑन ईच ब्लॉक, तो आपको फिर अलग-अलग देखकर भी सॉल्व करना होगा। एक्सेलरेशन आपने निकाल लिया, तो इसी पार्ट में हम अगर ये कहते हैं फोर्स ऑन ईच ब्लॉक, जैसे देखिए आपने ये फोर्स अप्लाई किया इस पर, ये देखिए इस तरह से यहाँ पर है, ये ये फोर्स अप्लाई किया गया है ऐसे एफ। तो इसमें कहा जा रहा है कि आप स्मॉलर ब्लॉक पर फोर्स बताइए कितना होगा, तो डायरेक्ट आप शिफ्ट कर दीजिए इस ब्लॉक को हटाकर, जैसे ये ब्लॉक इसको पुश कर रहा है तो इसको आप कहें तो फ्री बॉडी डायग्राम के रूप में देख सकते हैं। फ्री बॉडी डायग्राम के रूप में आप अलग कर सकते हैं। तो इस ब्लॉक पर अगर आप फ्री बॉडी डायग्राम का कोई फंक्शन देते हैं तो देखिए इस पर आपने फोर्स को दिखाया, इसको हम एफ वन मान ले रहे हैं। Force on smaller block applied by bigger block, F one मान लीजिए। एक्सेलरेशन आपने इस ब्लॉक के लिए ए निकाला है, तो Newton second law smooth surface पर फोर्स पैरेलल है बेस के, तो आप कह सकते हैं एफ वन इक्वल टू।